कि स्लो रियक्शन्स मोडरेट रियक्शन्स और फास्ट रियक्शन से आप क्या समझते हो नमस्ते मेरे नम दिब दलाल है और इस लेक्चर में हम इन ही प्रशनों के उत्तर खोजी नहीं कोशिश करेंगे ओके अब बता हम क्या पढ़ते हैं वही क्लासिफिकेशन ऑफ केमिकल रियक्शन्स और बेसिज ओफ रेट देखो वही तो इस टोपिक को हमने टोटल तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है जो रियक्शन मोडरेट रियक्शन एंड फास्ट रियक्शन तो बताओ तो भई क्लासिफिकेशन ऑफ रियक्शन तेको रियक्शन्स को आप उनकी स्पीड के अदार पे प्राइमेरली तीन केटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो एक तो कौन सी होंगी स्लो रियक्शन्स पेडियो n साल होने में बहुत है बहुत ज्यादा टाइम लगता हूँ गंटे लगते हों दिन लगते हों वीक्स याइवन मंत और साल लग जाएं उसे हम क्या बोलेंगे यह रियक्टेंट जो है वो कनवर्ट तो होगा इंटू प्रोड़क्ट लेकिन बहुत ही स्लो रेट से कनवर्ट होता है तो क्या बोलेंगे उनको स्लो रियक्शन और इसका टिपिकल एक्जम्पल कौन सा होता है रस्टिंग और आरेंट आपकिसी लोग एक टिकटे को बाहर छोड़ देते हो तो उसको इमेजेटली उसको जंग नहीं लग जाएगा उसमें दो दीन तीन चार दिन वॉसमें दो महीं यह तीन में कुछ तो क्या होती है तो रस्टिंग और एक्जम्पल रियक्शन क्या है इक reactions होती है जो complete होने में reasonable time ले क्या ले मतलब seconds ले minutes ले ले ज्यादा करें तो गंटे ले ले क्या करें लेकिन यह ना कि रियक्शन आज आपने start कर दी और तीन साल तक तीन महने तक reaction चलती ही उन्हें क्या बोलेंगे moderate reaction जो क्या करती है बताओ जो second seven minutes है या गंटे लेंगे moderate reactions आगे आपको अब बताओ इसका typical example बताओ कौन सा होता होता है बताओ hydrolysis of cane sugar समझे बात जो अरे जो cane sugar नहीं होती जो जो गन्य में से जो शुगर निकलती है उसका क्या करते हो hydrolysis है यह आपको पानी मिला किसको तोड़ दो C6H2O6 के अंदर तो यह reaction moderate speed से होती हो तो क्या बोलेंगे इसको moderate reaction क्या आपर है यह आपर है अचाहेगा वह इच सुरी अभी इसको त्हुटीरिक रिश्टी कर लिए आपर क्या गरों यह यह भी एच और यह भी क्या हमारे पास है आगे आपको एक हमारे पास क्या हो अच्छा आपको तो कि आपने इसको पैसे मानूं कि और अपर ईससे प्रीक्शमट पूरी तो यह इतनी यह मानोगर आफ्टेक्शन पूरी इन इंगिन्म यह को रूंक पता है अपस्ट टीराइक्श measures नहीं को बन करने के लिए अपके पास बेटरेट कि टेक्नीक होती और आपको बताऊं वह घ्यार मींबारी क्लास में आपने पढ़ने नहीं होती इवन बीसी में भी नहीं पड़ने होती फास्ट रियक्शन के अपके सब्सक्राइगे अगर आप पड़ मास्टर समझे बाद या मेरे खाल से बीस्टी ओनर्स में दे रखी है आगे आपको बोलो भई बताओ और इसके टिपिकल रियक्शन कौन सी है अगर कोई बच्चा गंजा हो जाए अगर किसी छोटे बच्चे के बाद भी बाल कर काट दिये जाए ठीक है तो उसको नहाने बड़ी दिक्कत आती है कैसे वह सर्पण डालेगा इससे पहले ऐसे करेगा पानी मोरी में से बाद आपको पले पड़ी अगर किसी के बड़े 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 बाल है तो पानी सर पे डाला वह बालों में पानी उलज जाएगा देरे-देरे पानी निचाएगा और आसानी से वह मसल सकता रगड़ सकता ह तो इसलिए वहाँ पर जिसे रगड़ना क्या हो जाए एक तरह से खुद को साफ़कार मुश्किल नहीं होता है तो ऐसे बच्चे फिर वही तसले में बैठके नाते हैं यह पानी डाले भी तो पानी कहा रहे जाए तो उसी तरीके से फास्ट रियक्शन में आप रियक्षेंट करने के लिए इसे पहले पूरी हो चुकी हो तो भाई इस लेक्चर में इतना है अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्ण यह तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मैं उनके उत्तर देने के पूरी-पूरी कोशिश करूँगा तो बढ़ होते हैं अगले लेक्चर में तब तक के लिए मश्चेश